Hello hello dear student, welcome to channel iPaper classes. तो चलिए दोस्तों सेशन को हम कंटिन्यू करते हैं और आज दोस्तों मैं आपके लिए लेके आ चुका हूँ मैथ्स में आपका दोस्तों टाइम एंड वर्क टॉपिक, ठीक है। कौन सा स्टूडेंट्स आपका मैथ्स की क्लास है दोस्तों आज आपकी, ठीक है ना। इससे पहले मैं दोस्तों आपको दो तीन क्लास प्रोवाइड करा चुका हूँ, ठीक है, मैथ्स की, जाके देख लेना, चैनल पर पड़ी हुई है, यानी कि आप जब जाओगे तो वीडियो सेक्शन में तो उसमें दोस्तों हमने अपलोड कर चुके हैं आप सभी लोगों के लिए आर्मी ऑर्डिनेंस कॉर्प्स की आपकी वैकेंसी है मटेरियल असिस्टेंट की, और 2022 का दोस्तों आपका एग्जाम है, तो उसके रिगार्डिंग दोस्तों आपके लिए iPaper Classes पूरे डेडिकेशन के साथ में आपकी तैयारी को दोस्तों जोरों शोरों से कराने की पूरी कोशिश कर रहा है, ठीक है ना। तो एओसी दोस्तों आपकी army ordnance corps की वैकेंसी, आर्मी मटेरियल असिस्टेंट 419 पोस्ट पर दोस्तों आपकी वैकेंसी निकली हुई है। और दोस्तों आज हम करने जा रहे हैं उसी का ही आपका एक टॉपिक है टाइम एंड वर्क, जो आपका दोस्तों मैं करा रहा हूँ एग्जाम ओरिएंटेड, ठीक है ना, ठीक है। सिलेबस में दोस्तों आपका है, सिलेबस को भी ओरिएंट करके दोस्तों एग्जाम ओरिएंट करने की पूरी पूरी कोशिश कर रहे हैं। और ये सेशन आपका दोस्तों मोस्टली आपका अवेलेबल है दोस्तों एसएससी जीडी के लिए भी और UP पुलिस जो आपकी वैकेंसी है उसके लिए भी। तो चलिए दोस्तों सेशन को स्टार्ट कर लेते हैं। और टाइम एंड वर्क आपका दोस्तों आज पहला ही क्लास है, ठीक है, आज आपकी दोस्तों पहली क्लास करा रहा हूँ, फिर दोस्तों then continue हम करते रहेंगे दोस्तों इसको। और चलते तो दोस्तों सेशन को स्टार्ट कर लेते हैं। और स्टार्ट करने से पहले आप सभी लोगों के सामने क्वेश्चन आ भी चुका है, तो बनाओ क्वेश्चन को सभी के सभी। और जो नए स्टूडेंट है भाई, जो न्यू स्टूडेंट है और जो इसकी तैयारी कर रहे हैं ना भाई, तो उनसे रिक्वेस्ट है वो चैनल को एक बार सब्सक्राइब करते हुए, ठीक है, यानी कि ज्वाइन कर लेना। और साथ ही में दोस्तों लाइक का जो टारगेट है वो हमारा 50 है, ठीक है ना, तो कम से कम 50 तो हमें चाहिए ही चाहिए, ठीक है ना। ये थोड़ी सी आप समझ लीजिए एज लाइक एक फीस है, उसको आप कर देना, ठीक है भाई। सबसे पहला स्क्रीन पर आपका क्वेश्चन है। और दोस्तों मैं आपको बता दूं टाइम एंड वर्क की अप्रोच क्या है। सबसे पहले दोस्तों इसके कॉन्सेप्ट जान लेते हैं, ठीक है ना। मानकर चलो दोस्तों आ एक मतलब मान के चलो रविंद्र नाम के एक लड़का है, ठीक है, वो उसकी कोई क्षमता है। जब कोई भी आप काम करते हो दोस्तों अपनी एक एफिशिएंसी के व्याप के तो काम करते हो, ठीक है ना। तो रविंद्र की क्षमता है और दोस्तों वो एक कार्य करता है, ठीक है ना, एक कार्य करता है और उसे कितने दिन में करता है। तो यही तो होता है दोस्तों आपका एक सिनेरियो किसी को भी काम करने का। मानकर चलो दोस्तों रविंद्र नाम के एक व्यक्ति ने 5 की क्षमता से 6 दिन तक कोई काम किया, तो 5 की क्षमता से एफिशिएंसी 6 दिन तक कोई काम किया, ये आपका दोस्तों हो गया वर्क, या फिर 6 दिन तक कोई काम किया, 6 दिन तक सॉरी, ये आ गया आपका दोस्तों टाइम। और ये टोटल दोस्तों आपका क्या कहलाएगा 30, ये आ जाएगा दोस्तों आपका क्या टोटल वर्क, यानी कि उसने कितना काम किया। तो रविंद्र ने 5 की क्षमता से 6 दिन में 30 काम किया, तो आपका दोस्तों efficiency into time is equal to आपका कहलाता है वर्क।
ठीक है, तो time is equal to work upon में एफिशिएंसी, सॉरी एफिशिएंसी ना कि ये कुछ और बन गया था, ठीक है ना। तो जो मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूँ वो आपको समझ में आया कि नहीं आया। मैं आपसे ये कहना चाह रहा हूँ दोस्तों कि अगर आपकी एफिशिएंसी तो करने की है आपकी दो, और आपसे मैं ज़बरदस्ती करवा लूँ एक, एक की एफिशिएंसी तो, तो आप ज़्यादा काम कर जाओगे एज कंपेयर टू टू के, ठीक है। अगर आप दो की एफिशिएंसी से काम करोगे तो चार दिन में उस काम को पूरा कर रहे होंगे, आठ काम कर रहे होंगे। अगर आप एक की एफिशिएंसी से काम करोगे तो आप दोस्तों क्या करोगे, ज़्यादा काम कर दोगे, ठीक है ना। मानकर चलो अगर दोस्तों आप दस दिन, एक की एफिशिएंसी तो उस काम को जो है ना आप जल्दी भी खत्म कर सकते हो, लेट खत्म करोगे करोगे तो लेट, क्योंकि दोस्तों आप एक की एफिशिएंसी से काम कर रहे हो, बट ज़्यादा काम हो जाएगा, ठीक है। समझ में आया? यही दोस्तों प्रोपोर्शनल मैं इसको बदल दूं तो टाइम क्या होगा दोस्तों आपका एफिशिएंसी का अपोजिट होगा। अगर दोस्तों क्षमता अगर आपकी कम है, क्षमता अगर कम है तो समय ज़्यादा लगेगा, अगर दोस्तों क्षमता ज़्यादा है तो समय कम लगेगा। क्लियर है ना? वर्क डिपेंड करता है आपकी समय और क्षमता के अकॉर्डिंग, ठीक है। अब देखते हैं दोस्तों आपका क्या क्वेश्चन में पूछा हुआ है। सब कुछ आपने क्वेश्चन तो बहुत किए होंगे, बट दोस्तों जो मैं आपको कराने जा रहा हूँ वो भी अच्छे क्वेश्चन है, और आपके दोस्तों मैंने आपको बता ही चुका हूँ आपके इसमें सारे क्वेश्चन मैं वो रखूंगा जो आपके दोस्तों लास्ट दो तीन साल में पूछे हुए एसएससी में क्वेश्चन है, ठीक है। आपके लास्ट एसएससी के पूछे हुए दो तीन साल में आए हुए जो क्वेश्चन है वो सब कुछ हम इसमें कर रहे होंगे। आपकी स्क्रीन पर है दोस्तों, इसमें कौन सा क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर आपका है दोस्तों फर्स्ट, इसमें दोस्तों आपका चार छः दो हज़ार उन्नीस में पूछा हुआ क्वेश्चन है, ठीक है ना, टायर वन का। लो जी दो हज़ार अट्ठारह का दोस्तों पेपर है और दोस्तों दो हज़ार उन्नीस में जो हुआ था, the ratio of efficiency of A and B and C is two ratio five ratio three. आपकी दोस्तों <clears throat> ए बी और सी कोई तीन स्टूडेंट है, उनकी जो एफिशिएंसी का रेशो है वो दे रखा है इन्होंने दो, पाँच और तीन रेशो के हिसाब से। यहाँ तक क्लियर हुआ। एंड आगे क्या दे रखा है दोस्तों, working together they can complete a work in twenty seven days. अगर वे तीनों एक साथ काम करें, अगर वे तीनों इसी एफिशिएंसी के साथ में अगर एक साथ काम करते हैं तो उस काम को सत्ताईस दिन में पूरा कर लेते हैं। देखना जरा, एक साथ काम करने पर वे तीनों उसे सत्ताईस दिनों में पूरा कर सकते हैं। बिल्कुल सही बात है भाई। अगर ये एक अकेला बंदा, अगर ए मानकर चलो ए अकेला ही किसी काम को करेगा, मानकर चलो दोस्तों पचास काम है, पचास काम को दो की एफिशिएंसी से एक काम करेगा तो कितने दिन में करेगा, पच्चीस दिन में। बट ये तीनों अगर मिल जाए पाँच तीन आठ दो दस, तो दस की एफिशिएंसी तो इसे पाँच दिन में ही कर देंगे भाई, समझ रहे हो ना। तो तीनों मिलकर करेंगे और अकेला मिलकर करेगा, थोड़ा सा यही अंतर है। मैं थोड़ा आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, बाकी दोस्तों हम एक वे पकड़ लेंगे तो उसके हिसाब से हम चलते रहेंगे, ठीक है। तो तीनों अगर दोस्तों एक साथ मिल जाए तो उनकी टोटल एफिशिएंसी कितनी आ जाएगी, मेरे हिसाब से दस आ जाएगी, ठीक है ना। दस की एफिशिएंसी से कोई काम करें सत्ताईस दिन में, ठीक है ना, ये डे आ गया, यानी कि इसको मैं टाइम लिख सकता हूँ। तो time into efficiency is equal to क्या था हमारा स्टूडेंट्स, वर्क था, वो टोटल वर्क कहलाएगा। तो टोटल वर्क कितना आ गया, दो सौ सत्तर।
तो ये तीनों मिलकर दोस्तों जो काम कर रहे हैं ना 27 दिन में इतनी एफिशिएंसी के साथ, तो वो 270 ही तो काम कर रहे हैं। टोटल वर्क ये आपका दोस्तों आ चुका है कुल कार्य, समझ रहे हो ना, इतनी तो मतलब ज्यादा वो तो है नहीं रही इंग्लिश, ठीक है ना। टोटल वर्क कर रहे हैं तीनों मिलकर 270। आगे क्या दे रखा है क्वेश्चन में, जरा ध्यान देना, मैं आपको जो बताने की कोशिश कर रहा हूं। बी और सी दोनों मिलकर उस काम के चार बटे नौवे हिस्से को कितने दिन में पूरा करेंगे? बिल्कुल अच्छा क्वेश्चन है। अगर बी और सी मिल जाएं तो दोनों मिलकर फिर उनकी एफिशिएंसी, क्योंकि हर कोई भी, आप भी हो चाहे मैं हूं चाहे कोई भी हो, अपनी एफिशिएंसी के अकॉर्डिंग तो पढ़ेंगे। अगर कोई स्टूडेंट छह घंटे पढ़ता है तो अपनी क्षमता के अनुसार पढ़ रहा होगा, कोई बारह घंटे पढ़ रहा है तो अपनी क्षमता के अनुसार पढ़ रहा होगा, ठीक है ना। सब कुछ समझ रहे हो ना एफिशिएंसी का दोस्तों क्या एक मैटर है। तो इसलिए मैं आपको बताने की कोशिश कर रहा हूँ, बी और सी अगर मिल जाए तो बी और सी दोस्तों अगर मिल जाए तो उनकी जो एफिशिएंसी होगी वो कितनी होने वाली है आपकी दोस्तों, बी और सी की आठ, आठ की एफिशिएंसी दोस्तों, टोटल वर्क 270 है, 270 का चार बटे नौवा हिस्सा, ठीक है ना, कितने दिन में पूरा करेंगे, तो एक बटे आठ की एफिशिएंसी से नौ या सत्ताईस, तीस आ गया दोस्तों आपका यहाँ पे, ठीक है। चार दूनी आठ, दो से काटोगे तो पंद्रह, तो पंद्रह दिन में दोस्तों वो इस काम को पूरा कर देंगे, ठीक है। बताओ किस स्टूडेंट को समझ में नहीं आया हो, ठीक है ना, वो कमेंट्स जरूर कर देना, दोबारा समझा दूंगा, ऐसी बात नहीं है। चलिए दोस्तों आगे देखते हैं। दोबारा समझाने का पर्पज ये था कि आपका स्क्रीन पर नेक्स्ट क्वेश्चन भी बिल्कुल सेम ही है, ठीक है। अगर जिस स्टूडेंट को समझ में आ चुका तो वो दोस्तों पॉज करो वीडियो को, बनाओ और उसका आंसर कमेंट्स कर दो, ठीक। देखना जरा अगला क्वेश्चन दोस्तों 2019 में पूछा हुआ है आपका, सीजीएल का ही है, टायर फर्स्ट का, ठीक। सब कुछ लिखा हुआ है आपकी स्क्रीन पर, डेट, ऐसा भी कुछ नहीं है कि दोस्तों कोई इधर उधर से उठाया है, ठीक है। इसमें भी बिल्कुल वही सिनेरियो है, क्योंकि मैंने कुछ क्वेश्चन आपके रिपीट इसलिए किए हैं जिससे कि आपको जो भी मैं आपको सिखाने जा रहा हूं ना वो थोड़ा सा क्लियर हो जाए, ठीक है। इसमें भी दोस्तों आपका एफिशिएंसी का रेशो दे रखा है ए और बी और सी का, ए की, बी की और सी की जो एफिशिएंसी का रेशो है स्टूडेंट्स वो दे रखा है इन्होंने सात रेशो पांच रेशो आठ, कोई दिक्कत यहाँ तक नहीं हो रही होगी, ठीक है। बाकी अगर दोस्तों वो एक साथ कार्य करते हैं, working together they can complete of a work, work of मतलब they can complete a piece of a work in 42 days. अगर वो इस क्षमता के अनुसार सात पाँच बारह आठ बीस, बीस की क्षमता के अनुसार अगर तीनों एक साथ काम कर रहे हैं तो बीस क्षमता हो जाएगी टोटल। टोटल वो कहाँ गया भाई, ये ब्लू वाला यही था शायद। बीस की क्षमता के अनुसार काम करें तो दोस्तों वो बीस की क्षमता के अनुसार एफिशिएंसी इंटू मल्टीप्लाई में दोस्तों बयालीस दिन में, यानी कि इतने टाइम्स में कितना टोटल वर्क निकाल लेंगे दोस्तों, वो आ जाएगा आपका बयालीस दूनी चौरासी, आठ सौ चालीस काम टोटल वे कर रहे होंगे बयालीस दिन में, ये तीनों एफिशिएंसी के मिलकर एक साथ, ठीक है। आगे क्या दे रखा है, यदि B and C work together 21 days, B और सी अगर दोनों मिलकर उस काम को उन्होंने 21 दिन में किया, समझ रहे हो ना, बी और सी ने 21 दिनों तक एक साथ काम किया और शेष कार्य ए अकेले ने पूरा किया, तो काम को पूरा होने में कितना टाइम लगा, बताओ कितना अच्छा क्वेश्चन है भाई। अब देखते हैं दोस्तों, मैं आपको बता रहा हूं, जरा देखना जरा। 840 दोस्तों आपका टोटल वर्क है, ठीक है, बी और सी ने दोस्तों ये काम किया और दोनों ने मिलकर दोस्तों कितनी एफिशिएंसी से, बी और सी ने किया, एफिशिएंसी दोस्तों आ जाएगी इनकी कितनी, तेरह, आठ और पांच के हिसाब से, ठीक है। टोटल एफिशिएंसी दोस्तों इनकी आ चुकी है ना तेरह, ये एफिशिएंसी का रेशियो दे रखा था यहाँ पे, मैं आपको बता दूं, मैं चाहूंगा तो आपको इसमें टाइम के रिकॉर्डिंग भी करा सकता हूं, बट इसमें एफिशिएंसी के हिसाब से कराना बहुत ईजी है, तो इसलिए हम इजी अप्रोच को करेंगे, इजी अप्रोच को करेंगे, ना कि दोस्तों आपका जाम झमेला करेंगे, ठीक है ना। तो बी और सी की एफिशिएंसी दोस्तों आ चुकी है तेरह, तेरह एफिशिएंसी के हिसाब से दोनों इन्होंने इक्कीस दिन में कितना काम किया, वो किया है दोस्तों आपका तेरह एकम तेरह, तीन तेरह दूनी छब्बीस और एक सत्ताईस, दो सौ तिहत्तर काम कर चुके हैं दोस्तों वो दोनों इक्कीस दिनों के अंदर। बट बयालीस दिनों के अंदर दोस्तों आपने आठ सौ चालीस काम किया था। वो पूछ रहे हैं कि शेष कार्य, तो आठ सौ चालीस में से यानी कि रिमाइंडर वर्क जो बचेगा, शेष कार्य जो बचेगा वो आठ सौ चालीस माइनस के दो सौ तिहत्तर, ठीक है। तो दस में से तीन गए सात, यहाँ पे हो गया दोस्तों आपका तेरह में सात गए छह और ये हो गया दोस्तों पांच। तो ये आपका दोस्तों आ चुका है स्टूडेंट्स, ये आ चुका है रिमाइंडर वर्क जो करना है केवल ए को, और वो ए ने पूरा किया है। तो ए अगर इसको काम को पूरा करेगा, रिमाइंडर सॉरी शेष कार्य रिमाइंडर वर्क जो होता है दोस्तों आपका कितना पांच सौ सड़सठ को ए की कितनी एफिशिएंसी, सात की एफिशिएंसी से करेगा, तो कितने दिन में कर देगा भाई इसको स्टूडेंट्स, ये कर देगा स्टूडेंट्स इसको सात या छप्पन एक इक्यासी दिन में। कितने दिन में, इक्यासी दिन में। तो ए ने दोस्तों इसको किया इक्यासी दिन में पूरा, बाकी काम को पूरा होने में कितना टाइम लगा, क्वेश्चन क्या पूछ रहे हैं, the whole work, the whole work as a complete in days, तो कितना टाइम लगा, वो लगा स्टूडेंट्स आपको इक्यासी दिन में तो आपका रिमाइंडर वर्क पूरा हुआ। बाकी दोस्तों उससे पहले कितने लग रहे थे आपको, बयालीस दिनों में, ठीक है ना, सॉरी इक्कीस दिनों में, ए, और इक्कीस दिन भी तो थे, तो ये सॉरी आपका, ठीक है ना, यहाँ पे थोड़ा सा वो बयालीस दिन ही होगा भाई, मैंने बाई मिस्टेक बोल दिया, इक्कीस दिनों में, क्योंकि दोनों दोस्तों बी और सी ने इक्कीस दिन में तो काम किया था, तो यहाँ पे बी और सी का आ गया और यहाँ पे दोस्तों ए का आ गया। तो इन दोनों ने मिलकर, इन तीनों ने मिलकर कंप्लीट काम को किया, एक एक दो और आठ और दो दस, तो एक सौ दो दिन में, एक सौ दो दिन में। एक बार आप मुझे कमेंट्स कर देना कि दोस्तों कि सेशन लाइव लेके आ जाए या फिर रिकॉर्डेड ही रहने दें, ठीक है ना, आप मुझे कमेंट्स कर देना, ठीक है। अगला है क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, क्वेश्चन नंबर फोर। क्या है स्टूडेंट्स क्वेश्चन नंबर फोर, इसमें आपसे क्या पूछा हुआ है, क्वेश्चन अच्छा है और ये भी बिल्कुल उसी ही सिनेरियो पर डिपेंड है जो मैं आपको बता के आया हूँ प्रीवियस ईयर, जो प्रीवियस क्वेश्चन था सॉरी, ठीक है ना, बिल्कुल उसी पर ही डिपेंड है आपका जो मैंने लास्ट क्वेश्चन अभी कराया है। तो ये आपके लिए होमवर्क में चला गया, ठीक है भाई। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, मैं आपको इसमें दो तीन आपके जो कॉन्सेप्ट है उसके व्यापक समझा दूंगा, अच्छे अच्छे क्वेश्चन ले रखे हैं इसमें भी, ठीक है। ये भी दो हज़ार उन्नीस का दोस्तों आपका क्वेश्चन है। ये आपकी एफिशिएंसी है, ये एफिशिएंसी दोस्तों आपकी किसमें है, परसेंटेज में है। तो देखिएगा दोस्तों किस तरीके से इस क्वेश्चन को करना है। क्या दे रखा, A is forty percent more efficient than B. अगर ए बी से चालीस परसेंट क्या है दोस्तों अधिक एफिशिएंट है, अगर बी दोस्तों आपका ठीक है, बी की तुलना में ए 40 परसेंट अधिक दक्ष है, यानी कि एफिशिएंट है। अगर बी दोस्तों आपका 100 है तो ये दोस्तों कितना हो जाएगा, 140 हो जाएगा। क्लियर, इसको मैंने मान लिया 100 परसेंट है तो 140 हो जाएगा, ठीक है। तथा बी की तुलना में सी 20 परसेंट कम दस दक्ष है, एफिशिएंट है, ठीक है ना। इंग्लिश में भी आप रीड आउट कर लेना, मैं आपको बता दे रहा हूँ, ठीक है ना। और जो आपका दोस्तों सी है, ठीक है, वो बी की तुलना में 20 परसेंट कम दक्ष है, ठीक है ना, एफिशिएंट है, तो ये 80 हो जाएगा, क्योंकि दोस्तों 20 परसेंट अब आप कम करोगे। सिंपल सा है दोस्तों, ये 100 परसेंट मान के चला हूं मैं इसको, और ये 40 परसेंट इसका दोस्तों अधिक है। यहाँ तक समझ में आया कि नहीं आया? आप पहले मुझे एक बार ये बता दो, अगर आ चुका हो तो दोस्तों ये एफिशिएंसी दे रखी है ए और बी और सी की, बिल्कुल वही क्वेश्चन बन चुका है जो मैं आपका प्रीवियस बता के आया था, ठीक है ना। तो बीस सत्ते एक सौ चालीस, बीस पंजे सौ और बीस चौक अस्सी, ए और बी और सी की दोस्तों एफिशिएंसी का रेशियो आ चुका है आपके सामने, बिल्कुल वही क्वेश्चन है। अगर वे तीनों एक साथ मिलकर काम करें तो पांच दिनों में पूरा कर लेते हैं, तो सात और पाँच बारह और चार सोलह, सोलह इंटू पाँच is equal to अस्सी। तो टोटल वर्क दोस्तों आपका आ चुका है कितना, अस्सी। ये आपका टोटल वर्क है, तीनों मिलकर जो उस काम को पांच दिनों में कर रहे हैं। तो, तो ए अकेले अस्सी का कितना दोस्तों आपका सत्तर परसेंट काम कितने दिन में पूरा करेगा? ए अकेला कर रहा है ना, तो ए की एफिशिएंसी कितनी स्टूडेंट्स आपकी सात है, तो सात की एफिशिएंसी से कितने दिन में कर देगा भाई, दो जीरो से तो दो जीरो कटम, सात से सात कटम, आठ दिन में इसको कंप्लीट कर देगा। कैसा लगा क्वेश्चन एक बार जरूर बता देना। ये परसेंटेज के भी आप पे था और ये आपको दोस्तों इसमें आप बहुत ईजी तरीके से कर सकते हो, ठीक है ना। मानकर चला करो सौ, ठीक है ना। बाकी दोस्तों आप फ्रैक्शन में भी कर सकते हो, कोई एक अलग सिनेरियो नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट आपकी स्क्रीन पर है, बिल्कुल सेम वही क्वेश्चन है आपका, क्वेश्चन नंबर नाइन, बिल्कुल जो मैं आपको बताया है मैंने लास्ट रिपीट कर रखे हैं। क्यों कर रखे हैं दोस्तों, जिससे कि आपकी प्रैक्टिस ज्यादा से ज्यादा हो सके। देखना जरा इसमें क्या दे रखा है students, A is fifty percent more than efficient than B. जो ए है दोस्तों वो बी की तुलना में कितना है, पचास परसेंट एफिशिएंट है। पचास परसेंट कितना होता है, आप कहोगे सर एक बटे दो, ठीक है ना, एक बटे दो। तो ए जो है ना पचास परसेंट अधिक दक्ष है बी की तुलना में। तो दोस्तों अगर दो ये है तो ये तीन ये हो जाएगा, क्योंकि एक बटे दो होता है ना, ठीक है, हाँ भाई बिल्कुल। तो ए जो है ना दोस्तों इससे कितना परसेंट अधिक दस एफिशिएंट है, पचास परसेंट। कैसे, सौ और ये हो जाएगा डेढ़ सौ। जब आप डिवाइड करोगे तो कितना हो जाएगा दोस्तों आपका, ये हो जाएगा आपका लगभग इससे जीरो कट गई और पाँच तिया पंद्रह और पाँच दूनी दस। तो यही तो आ रहा है दोस्तों जो मैं लिखा हूँ ऊपर, ठीक है। आपके बारे में फ्रैक्शन के भी आप पे बताता हूँ आपको, ठीक। एंड then आगे क्या दे रखा है स्टूडेंट इसमें, आगे दे रखा है then students इसमें and then B and C is forty percent less than efficient than B. और जो सी है ना वो बी से दोस्तों कितने परसेंट लेस देन है, फोर्टी परसेंट। फोर्टी परसेंट कितना होता है दोस्तों आपका, बीस दूनी चालीस, बीस पंजे सौ, ठीक है। अगर दोस्तों ये पाँच है तो ये तीन है, ठीक है, हाँ भाई ये बी तो है आपका, और पाँच में से दो कम है तो ये तीन ही तो बचेगा, ठीक है ना, तो वो सी है। तो सी जो ना चालीस परसेंट कम है अगर बी है तो इस तरीके से आपका दोस्तों आ चुका है और ये क्वेश्चन आप सभी लोगों के एग्जाम में आते हैं और आप इनको करोगे। अब देखना दोस्तों अगर आपके एग्जाम में ये आ जाए और ए और बी और सी का रेशो पूछने लगे तो आप कैसे करोगे, तो जो ये टर्म एज it is यहाँ पे उतार दो पाँच, ठीक है, जो ये टर्म एज it is यहाँ पे उतार दो दो, ठीक है, इस तरीके से आप कर सकते हो। तो पाँच दिया पंद्रह और दस और दोस्तों आपका आ चुका है छः, ठीक है। आगे क्या दे रखा है इसमें क्वेश्चन स्टूडेंट्स, स्टूडेंट्स यहाँ पे आपका हो चुका है। अगर वे एक साथ इस काम को करें कंप्लीट बीस दिन में तो सी अकेला उस काम को, मतलब उस पूरे वर्क का तीस परसेंट काम कितने दिन में पूरा कर देगा। बिल्कुल वही क्वेश्चन है, पंद्रह दस पच्चीस और छः इकतीस गुना आपका दोस्तों कितने दिन, बीस दिनों में पूरा करें तो इकतीस दूनी बासठ I think, ठीक है ना, बीस दिन में पूरा कर सकते हैं तीनों, इकतीस दूनी बासठ छः सौ बीस, छः सौ बीस टोटल वर्क आ चुका है। टोटल वर्क का दोस्तों आपका कितना परसेंट, तीस परसेंट। सी करेगा तो सी की एफिशिएंसी दोस्तों आपकी आ चुकी है छः, छः के हिसाब से, ठीक है, सौ तो दो जीरो से दो जीरो आपकी कट चुकी है और छः के हिसाब से दोस्तों आपका बैठेगा लगभग तीन दूनी छः और दो से इकतीस, तो इकतीस दिन में इसको पूरा कर देगा, ठीक है, क्लियर। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, बनाओ भाई इस क्वेश्चन को और मुझे बताओ इसका क्वेश्चन का आंसर कितना है। बिल्कुल question number ten, A B C की दक्षता का अनुपात दे रखा है ये, और वे एक साथ इस कार्य को छह दिनों में कर सकते हैं, तो ए अकेले उस कार्य का बीस परसेंट कितने दिनों में पूरा करेगा। होमवर्क है आपका, ठीक है ना। Question number ten easy question है, सारे के सारे आपको ये अप्रोच फॉलो करनी है। ये क्वेश्चन आपके दोस्तों एग्जाम में पूछे हुए हैं और यही क्वेश्चन दोस्तों आपके हो सकता है कि जीडी में आ जाए, आपके एओसी वाले एग्जाम में आ जाए, या फिर दोस्तों आपके जीडी में, या फिर दोस्तों आपके पुलिस वाले एग्जाम में आ जाए, कोई से भी एग्जाम में आ सकते हैं, ठीक है। इजी अप्रोच से समझा रहा हूँ, एक बार आप बता देना कि सर हमें समझ में आ रहा है, ठीक है। थोड़ा सा उससे मेरे को क्या होगा दोस्तों, एक मोटिवेशन मिल जाएगा कि हाँ मैं एक सही वे पे चल रहा हूँ। ए बी सी, फिर वही दोस्तों क्वेश्चन है, ए बी सी दो रेसो पाँच रेसो तीन के अनुपात में दोस्तों इनकी एफिशिएंसी है। वे तीनों मिलकर दोस्तों एक काम को पाँच तीन आठ गुना दस, दस की एफिशिएंसी से नौ दिनों में पूरा कर सकते हैं। तो टोटल वर्क हो गया दोस्तों आपका नब्बे। आप चाहो तो इसे ओरली भी कर सकते हो, ठीक है ना। नब्बे तो आप निकाल सकते हो ना, दो और पाँच सात और तीन दस नहीं नब्बे तो सी अकेले, नब्बे का चालीस परसेंट दोस्तों आपका कितना हो जाएगा छत्तीस, छत्तीस का, ठीक है, छत्तीस को दोस्तों आप जब सी कर रहा है तो सी तीन से करेगा तो दोस्तों कितना आ जाएगा बारह या छत्तीस, बारह दिन में हो गया भाई, ठीक है। ये प्रैक्टिस दोस्तों आपकी, ये कहते हैं ना कि कॉन्सेप्ट से ट्रिक पे आना, वो आपकी कैलकुलेशन के ऊपर ही डिपेंड करता है, ठीक है। चाहो तो आप यहाँ से भी कर सकते हैं दो और पाँच सात और तीन दस, क्योंकि आपने क्वेश्चन रीड आउट कर लिया, फिर गुना नौ कर देते नब्बे, नब्बे से दोस्तों नब्बे का चालीस परसेंट छत्तीस होता है, छत्तीस को दोस्तों आप सी की एफिशिएंसी कितनी है तीन से डिवाइड कर देते तो बारह आ जाता, हो गया क्वेश्चन यहीं कहीं, ठीक है ना।
बिल्कुल। अब अगला क्वेश्चन दोस्तों आपका है, एक नए टाइप के ब्याह पे है। इसमें दोस्तों आपकी मजदूरी जो बढ़ती है वो किसके ब्याह में बढ़ती है दोस्तों? मानकर चलो दोस्तों वो अगर डे के हिसाब से तो डे में डिवाइड होगी, अगर आवर के हिसाब से तो आवर में डिवाइड होगी, या फिर दोस्तों आपकी एक मिनट के हिसाब से तो मिनट में डिवाइड होगी। यहाँ पे दोस्तों आपकी किसमें प्रति घंटा है। अगर एक घंटे में कोई व्यक्ति दस रुपये कमाता है तो पूरे दिन में वो कितने रुपए कमाएगा? तो वही तो दोस्तों आपकी क्या कहलाएगी, एक मजदूरी होगी ना, वेजेस जिसे बोलते हैं स्टूडेंट्स, ठीक है ना। तो ये दोस्तों आपकी होगी रुपीज पर आवर, ठीक है ना, रुपीज पर आवर, यानी कि आपने दस रुपए कमाए एक घंटे में कमाए। अगर मैं आपसे पूछ लूँ पाँच घंटे में कितने कमाओगे तो आप कहोगे सर पचास रुपए, ठीक है। इस तरीके से तो होता है। तो देखते हैं स्टूडेंट्स इसमें क्या दे रखा है क्वेश्चन में आपका। तो मजदूरी दोस्तों आपकी इस तरीके से डिवाइड हो चुकी है। अब क्वेश्चन में क्या दे रखा है, अगर ए एक सौ अस्सी रुपये प्रति घंटे की दर से कमाता है और सात घंटे डेली काम करता है, ए जो है ना भाई, ठीक है, एक सौ अस्सी रुपये पर आवर के हिसाब से कमाता है, एक सौ अस्सी रुपये पर आवर के हिसाब से कमाता है, और बी जो है ना भाई वो एक सौ साठ रुपये पर आवर के हिसाब से कमाता है। बट ये कितने घंटे काम करता है, ये जो टाइम ले रहा है वो स्टूडेंट ले रहा है सात घंटे, और ये कितना ले रहा है दोस्तों आपके पांच घंटे। तो एक घंटे में आप कितने कमा रहे हो, एक सौ अस्सी रुपये, और एक घंटे में एक सौ साठ रुपये, तो सात घंटों में कितने हो जाएंगे भाई, अठारह सत्ते एक सौ छब्बीस, ठीक है, और ये हो जाएंगे दोस्तों सोलह पंचासी आठ सौ मेरे हिसाब से, ठीक है ना, बिल्कुल ठीक है। क्या दे रखा है दोस्तों, तो ए और बी की जो प्रतिदिन की मजदूरी है उनका अनुपात बताओ। ये मजदूरी तो निकल के आ रही है भाई, तो यहाँ से इसको जीरो कट जाएगी और ये आपका दोस्तों हो जाएगा मेरे हिसाब से, देखते हैं जरा, हम्म, दो छिक्का बारह, दो तीन छः, तिरसठ किसी में आ रहा है, इसमें आ रहा है, कहानी खत्म हो गई क्वेश्चन की, मुझे ज़्यादा जरूरत नहीं करने की, ठीक है, क्योंकि दोस्तों यहाँ पे चालीस आ ही जाएगा, ठीक है। रेशो में आ गया। कैसा लगा क्वेश्चन एक बार मुझे बता देना, अच्छा लगा हो तो सेशन को दोस्तों लाइक कर देना, कम से कम पचास लाइक तो चाहिए ही चाहिए, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन आपकी स्क्रीन पर है, बिल्कुल उसी के बिहाफ पे है, और ये मैं चाहूँ तो होमवर्क में, बट हम कर लेते हैं इस क्वेश्चन को, ठीक है ना, क्योंकि हर एक क्वेश्चन दोस्तों आप सभी लोग है ना, यहाँ पे वीडियो पॉज करो, कमेंट्स कर दो इसका आंसर, ठीक है, अगर आपको समझ में आ चुका है तो। ए और बी दो स्टूडेंट है, और आठ घंटे में दोस्तों अस्सी के हिसाब से दोस्तों अट्टू बट्टू चौसठ इस तरीके से हम करते हैं थोड़ा सा, तो एट एट सिक्सटी फोर हो जाएगा आपका, ठीक है ना, छः सौ चालीस रुपये। और बी जो दोस्तों कर रहा है वो छः घंटे के हिसाब से आपका दोस्तों आएगा तीन सौ साठ, रेसो आ चुका है, जीरो से जीरो कट गया आपका स्टूडेंट्स इसमें हो चुका है चार निम छत्तीस, तो नौ आ जाएगा सोलह अनुपात नौ, ठीक है। अगला क्वेश्चन है इस पे, आ, ये अच्छा क्वेश्चन आपका क्वेश्चन नंबर थर्टीन, बिल्कुल सेम वही प्रोसेस, लास्ट जो क्वेश्चन कराए हैं उसके व्याप पे, और ये होमवर्क में आपके जाता हुआ दिखाई दे रहा है मेरा ये क्वेश्चन, ठीक है ना, या फिर हम इसको कर दें, कर दें तो चलो भाई। एबीसी की दक्षता का अनुपात दे रखा है पाँच तीन आठ दो दस, दस के हिसाब से दोस्तों इक्कीस घंटों में अगर वे एक साथ काम करते हैं तो दो सौ दस काम कर लेंगे, ठीक है ना, करते हैं डायरेक्ट इसको। तो इसका दोस्तों आपका चालीस परसेंट कितना बैठेगा, चौरासी, चौरासी का दोस्तों बी के हिसाब से कितना बैठेगा, ये आ गया I think तीन दूनी छह, तीन अट्ठे चौबीस, तो अट्ठाईस, ठीक है। क्वेश्चन हो चुका है दोस्तों आपका थर्टीन, ठीक है, समझ में आ गया, कोई प्रॉब्लम मेरे हिसाब से नहीं हुई होगी।
अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, क्वेश्चन नंबर सेवनटीन। थोड़ा सा चेंज है पर ये आपको भी चेंज कर देगा, आपकी लाइफ को भी चेंज कर देगा। देखिएगा दोस्तों क्वेश्चन थोड़ा सा अच्छा है और बढ़िया भी है, ठीक। <clears throat> इसमें मैन, वुमेन और फीमेल के रेशो दे रखा है, ठीक है। और इस तरीके के क्वेश्चन हम जब करते हैं तो स्टूडेंट मैं आपको बता दूं, man into day into hour upon में वर्क वाला अप्रोच हम फॉलो करते हैं, यानी कि कितने आदमी चाहिए, कितने दिन में और कितने घंटे लगेंगे किस काम को करने में। अब देखते हैं क्वेश्चन में क्या पूछा हुआ है आपसे, ठीक है। एम डी एच वाला फॉर्मूला बोलते हैं हम इसको स्टूडेंट्स, ठीक है, बट कोई नहीं है, मैंने आपको बता दिया। एम फोर होता है दोस्तों आप नंबर ऑफ पर्सन, फिर वो फेल हो, सॉरी मेल हो, फीमेल हो, या फिर दोस्तों बॉयज हो, गर्ल्स हो, कुछ भी हो। डे फॉर डे ही होता है, आवर एंड वर्क। क्या दे रखा है क्वेश्चन आप देख लेते हैं स्टूडेंट्स, इसमें क्या है। अगर तीन पुरुष चार महिलाएं छह लड़के मिलकर एक काम को अगर पांच दिन में पूरा करते हैं, ठीक है भाई, तीन मेल है, चार वुमेन है। मैं इसको मिटा देता हूँ थोड़ा सा क्योंकि ये लेंदी होने वाला अच्छा सा क्वेश्चन है, फिर अगली बार दोस्तों इसको हम शॉर्टकट तरीके से कर देंगे, ठीक है ना। शॉर्टकट मैंने आपको बताया ही है, आपके कॉन्सेप्ट से निकलता है। तो तीन मैन प्लस चार वुमेन प्लस छः आपकी बॉयज, जो मैं आपको बता रहा हूँ इसी अप्रोच से करना, मल्टीप्लाई बाय फाइव। तो ये दोस्तों क्वेश्चन के अकॉर्डिंग आपका तैयार हो चुका है, ठीक है। यहाँ पे मैन यानी कि दोस्तों नंबर ऑफ अ पर्सन तो पता लगे ना, तीन आदमी किसी काम को कर रहे हैं, पर हमारे पास में जो फॉर्मूला मैंने बताया था एम डी एच अपॉन में वर्क, ठीक है। तो पांच दिनों में कोई काम कर रहे हैं तो नंबर ऑफ अ पर्सन आ चुका है निकल कर, एम भी आ गया, डी भी आ गया। अब वर्क निकालते हैं, देखना दोस्तों क्या करते हैं। अगर आगे दे रखा है यहाँ से, एक दिन में एक पुरुष जितना काम करता है महिला उससे दो गुना काम करती है। अच्छा क्वेश्चन है भाई। यहां से अगर एक पुरुष एक महिला की जो एफिशिएंसी का जो रेशो दे रखा है इस तरीके से दे रखा है, जरा देखना, एक पुरुष एक दिन में जितना काम करता है, एक पुरुष एक दिन में जितना काम करता है महिला उससे दो गुना काम करती है। तो ठीक है भाई, यहां तक तो क्लियर हो गया ना भाई। अगर ये एक काम कर रहा है तो महिला कितना काम कर रही है, दो काम कर रही है। आगे क्या दे रखा है, अगर एक पुरुष की तुलना में एक लड़का आधा काम करता है, बट यहाँ पे दोस्तों अगर बॉयज है, बॉयज कितना काम करता है, आधा काम करता है। अगर दोस्तों मैन काम करता है दो, तो ये कितना करता होगा, एक, आधा ही तो काम हो गया। तो यहां से मैंने आपको बताया एज इट इज इसको यहां उतार दो और इसको एज इट इज यहां उतार दो। हो गया दोस्तों आपका मैन वुमेन बॉयज की रेशो का एफिशिएंसी एक दो आपका चार। तो ये दोस्तों आपकी आ चुकी है एफिशिएंसी या फिर दोस्तों उनके एक काम करने की क्षमता। तो बॉयज अब टोटल वर्क निकाल लेंगे हम। टोटल वर्क निकालने के लिए मैंने आपको बता ही रखा है कि तीन गुना मैन कितना कर रहा है दोस्तों दो, प्लस आपका दोस्तों चार गुना वुमेन कितने कर रहे हैं दोस्तों आपका चार, plus six into one into five, ये आपका आ चुका है यहाँ से टोटल वर्क। तो टोटल वर्क जो निकलने जा रहा है दोस्तों छः सोलह छः और बाहर आ गया दोस्तों आपका पाँच। तो इस तरीके से सोलह छः बाईस और छः अट्ठाईस पंजे एक सौ चालीस, सही है ना, अट्ठाईस पंजे छः छः बारह अट्ठारह अट्ठाईस हो जाएंगे, अट्ठाईस गुना पाँच कर लेते हैं चलो, पर मेरे हिसाब से अट्ठाईस पंजे एक सौ चालीस ही होता है, ठीक है। अट्ठाईस गुना पाँच टोटल वर्क, ठीक है, पाँच अट्ठे चालीस, चार चौदह, ठीक है ना, एक सौ चालीस ही होते हैं। तो टोटल वर्क जो आपका आ चुका है स्टूडेंट्स वो आ चुका है एक सौ चालीस। तो यहाँ पे क्या पूछा हुआ है, सब यहाँ तक हम आ चुके थे, कितनी महिलाएं अकेले ही उस काम को सात दिनों में पूरा कर सकेंगी। तो कितनी महिलाएं, मैंने आपको बताया था एम डी एच अपॉन में डब्ल्यू, तो वर्क तो आपके पास में आ गया ना भाई। तो मैं यहाँ से दोस्तों इस फॉर्मूले से ड्रॉ आउट करूँ तो देखना जरा, मैं आपको बता देता हूँ। तो कितनी महिलाएं, एम इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, डब्ल्यू अपॉन में डी इंटू एच, ठीक है। कितनी महिलाएं चाहिए हमें नहीं पता, कितने दिन में चाहिए अगर देखा जाए तो देखिएगा स्टूडेंट्स, टोटल वर्क एक सौ चालीस है ऊपर वाला, कितने दिन में, सात दिन में, ठीक है। कि अब महिलाएं काम कर रही हैं तो एफिशिएंसी भी तो आएगी ना भाई उनकी, एफिशिएंसी कितनी थी उनकी, चार थी, चार की एफिशिएंसी से तो देखना जरा, सात दूनी चौदह, बीस आ गया, चार पंजे बीस, ठीक है ना। तो पाँच दिन में इस काम को वो पूरा कर सकेंगी, सॉरी पांच महिलाएं इस काम को सात दिनों में पूरा कर सकेंगी, पांच महिलाएं, पांच दिन कह रहा था सॉरी, कोई बात नहीं, ठीक है ना, पांच महिलाएं, M four number of a person. Clear, कोई दिक्कत? अगला क्वेश्चन बिल्कुल सेम है, इसमें समझ लेना, बाकी अगर कोई दिक्कत हो तो ठीक है ना। कैसा लग रहा है सेशन एक बार जरूर बता देना। तीन पुरुष चार महिलाएं छह लड़के, तीन पुरुष चार महिलाएं छह लड़के, बिल्कुल सेम वही अप्रोच है, किसी काम को छह दिन में पूरा कर रहे हैं, बिल्कुल ठीक है। तो यदि एक दिन में एक पुरुष जितना काम करता है, एक दिन में एक पुरुष जितना काम करता है, महिला उससे तीन गुना काम करती है, ठीक है। आगे क्या दे रखा, एक पुरुष उसकी तुलना में आधा काम करता है, ठीक है ना। जो बॉयज है ना वो मेन की तुलना में कितना काम करता है, आधा काम करता है, ठीक है। तो दो है, यहाँ पे एक है, तो यहाँ पे एक आ जाएगा, यहाँ पे दोस्तों दो आ जाएगा, तो ये छः हो गया, ये दो हो गया और ये आपका दो हो गया, सॉरी एक हो गया, ठीक है। क्लियर, कहीं प्रॉब्लम तो नहीं हुई? बिल्कुल ठीक है। तो हम इसका टोटल वर्क निकाल लेंगे, तो यहाँ पे दोस्तों आपका कितना आएगा टोटल वर्क, यहाँ से निकालेंगे तो टोटल वर्क निकल के आ जाएगा दोस्तों आपका थ्री इंटू मैन सिक्स और फोर इंटू वुमेन ट्वेंटी फोर और सिक्स इंटू ये आ गया दोस्तों आपका इंटू मल्टीप्लाई में छः। तो यहाँ से दोस्तों आपका आ चुका है चौबीस छः तीस, तीस और छः छत्तीस, छः का दो सौ सोलह, दो सौ सोलह टोटल वर्क आ चुका है। अब क्या करना चाह रहे हैं दोस्तों, दो सौ सोलह को दोस्तों आपको करना कितनी महिला अकेले ही उस काम को चार दिनों में पूरा कर सकती हैं। महिलाओं की एफिशिएंसी कहाँ गई भाई, छः के हिसाब से कर रही है तो छः छत्तीस छिक्का दो सौ सोलह, चार नीम छत्तीस, तो नौ दिन में नौ महिलाएं इस काम को पूरा कर सकती हैं, ठीक है। हाँ भाई क्लियर, नो तो चार नीम छत्तीस। तो इस तरीके से आप क्वेश्चन को कर सकते हो। कैसा लगा सेशन एक बार मुझे बता देना। होमवर्क में जो क्वेश्चन दिए हैं यानी कि आपके दोस्तों प्रैक्टिस के लिए दिए, उनको एक बार करके जरूर कमेंट्स कर देना, इससे आपकी प्रैक्टिस हो जाएगी और मेरे को मोटिवेशन मिल जाएगा, ठीक है ना। बाकी दोस्तों अपने चैनल आपका ही है, सब्सक्राइब करो, साथ में दोस्तों अपने फ्रेंड सर्कल में जितना भी हो शेयर कर दो, और जिस भी क्लास के लिए दोस्तों आप सभी लोग इच्छुक हो एओसी के लिए, ठीक है ना, तो उसके लिए हम रेडी हैं। एक बार मुझे कमेंट्स कर देना कि सर इस वाले टॉपिक पर क्लास लेकर आ जाओ, ठीक है। तो कोशिश करेंगे जल्दी से हम प्रोवाइड कराने की, ठीक है भाई। चलिए दोस्तों, I hope so clear, good bye, मिलते हैं अपने नेक्स्ट सेशन में।